मध्यप्रदेश में मिलावट खोर आपकी सेहत से किस कदर खिलवाड़ करने में लगे हुए हैं, इसका एक नजारा indore में देखने को मिला है। यहां एसटीएफ खाद्य विभाग द्वारा संयुक्त कार्रवाई करते हुए पालदा स्थित इंडस्ट्रियल एरिया में हींग की फैक्ट्री पर छापामार कार्रवाई की गई। इस दौरान कई क्विंटल मिश्रित हींग सहित कई मिलावटी खाद्य पदार्थ जब्त किए गए। बता दें, पिछले दिनों milawatkhori के खिलाफ मध्यप्रदेश में बड़े स्तर पर एक मुहिम चलाई गई थी। उसी के तहत मुखबिर तंत्र के आधार पर एसटीएफ द्वारा सूचना पर खाद्य विभाग के अधिकारियों को साथ में लेकर छापामार कार्रवाई करते हुए चौदह क्विंटल अपमिश्रित हींग व इकतीस क्विंटल हींग बनाने की सामग्री फैक्ट्री से जब्त की गई है। बताया जा रहा है कि फैक्ट्री जगदीश मखीजा और मुकेश मखीजा द्वारा संचालित की जा रही थी, जिनसे भी अधिकारी पूछताछ में जुटे हुए हैं। तो वहीं फैक्ट्री में खाद्य विभाग द्वारा पाया गया है कि जो हींग से सामग्री बनाई जा रही थी वह पूरी तरह से गलत तरीके से बनाई जा रही थी।
एसटीएफ इकाई indore द्वारा जो मिलावटी और जो सब स्टैंडर्ड खाद्य सामग्री के संबंध में जो मुहिम चल रही है, उसमें एक बड़ी कार्रवाई की गई है, जिसमें फूड डिपार्टमेंट के साथ में पालदा में दबिश देके एक फैक्ट्री से करीब खड़ा गोंद करीब करीब चालीस हज़ार रुपये का, रिफाइंड ऑयल करीब पंद्रह हज़ार सात सौ रुपये का, फिर इसके अलावा एक केमिकल है उसको कुछ ये चटनी इत्यादि बोलते हैं उसको, उसकी भारी तादाद में एक हिंगड़ा करके दो सौ किलो करीब दो लाख चालीस हज़ार का, और बनी हुई हींग पचास किलो करीब पचास हज़ार रुपये की, ये अमानक पाई पाई जाने पे और सब स्टैंडर्ड जो होती है बिलो स्टैंडर्ड, इसको जब्ती की कार्रवाई फूड डिपार्टमेंट द्वारा की गई है। और इसमें जो जब्ती के उपरांत उसको सैंपल लिए गए, सैंपल लेके सामग्री को वहीं सील बंद करने की इत्यादि कार्रवाई जारी है।
कार्रवाई के दौरान सबूत जुटाए गए हैं और आने वाले समय में खाद्य विभाग द्वारा न्यायालय में सभी साक्ष्य पेश किए जाएंगे। उसी के आधार पर जांच भी की जा रही है। खबरों में फिलहाल इतना ही। लगातार न्यूज अपडेट्स के लिए देखते रहिए Mradubhashi न्यूज।